दोस्तों, जब से मैं जॉब के लिए पिछले साल से लगा हूँ, तब से आप लोगों ने मुझे हमेशा से पूछा है कि कंपनी में तुम क्या काम करते हो। आज का वीडियो समवॉट उसके रिलेटेड ही है। मैं आपको आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ इवेंट्स के बारे में, clinical trials में इवेंट्स क्या होते हैं, इसका यूज़ क्या होता है और इवेंट की वजह से clinical trials डॉक्यूमेंटेशन के लिए किस तरह से हेल्प होती है। इस पोर्टल जनरेशन को मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन देने का ट्राई करूँगा आज के वीडियो में। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। दोस्तों, अगर देखा जाए तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैं आपको इसको शॉर्ट में इवेंट्स के बारे में सिर्फ बात करना चाहता हूँ। अभी clinical trials क्या होती है ये मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बताया। अगर आपको अभी तक नहीं पता तो ऊपर आई सेक्शन में दो तीन वीडियोस मैंने डाले हैं, उन वीडियोस को आप चेकआउट जरूर कर सकते हो। लेकिन उससे भी पहले आप इस वीडियो को पूरा देख लो, क्योंकि ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखो यार, clinical trials में milestone और इवेंट्स दो टर्म दी जाती है। milestone जो होते हैं वो प्री डिफाइंड होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपका बर्थडे, अगर फॉर एग्जांपल आपका बर्थडे सेवेंथ ऑफ जून को आता है हर साल, तो वो सेवेंथ ऑफ जून को 2020 में भी आएगा और सेवेंथ ऑफ जून को 2022 में भी आएगा। उसी तरह से clinical trials में कुछ चीज़ें पहले से डिसाइड होती है, जैसे कि हो गया फर्स्ट इनिशिएशन विजिट हो गया, यानी जहाँ पे भी clinical trials होने वाली है, जहाँ पे भी सब्जेक्ट्स आने वाली है, जहाँ पे भी लोगों के ऊपर ड्रग्स ट्रायल करने वाली है, आप ये कोरोना के साथ थोड़े बहुत रिलेटेड इसको समझ सकते हो। जहाँ पे भी लोगों के ऊपर उस ड्रग को या फिर उस वैक्सीन को ट्रायल लेने वाली है, उस साइट को जब पहली बार विजिट किया जाता है, उस मीन्स, उस चीज़ को यहाँ पे milestone बोला जाता है। और जो चीज़ें फिक्स नहीं होती, यानी जो चीज़ें कभी भी आ जाती है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपका बर्थडे सेवेंथ ऑफ जून को था और for example five fifth of June को आपके घर में कुछ प्रोग्राम डिसाइड हो गया या फिर आपका कहीं बाहर जाने का प्लान हो गया और इस वजह से आपका बर्थडे मिस हो गया, यानी ये वो फाइव जून का जो चीज़ थी उसको हम इवेंट बोल सकते हैं। और सेवन जून का जो आपका बर्थडे प्री डिफाइंड था बहुत सालों से और पहले भी आने वाले दिनों में भी अगले साल भी सेवेंथ ऑफ जून को ही रहेगा, उस चीज़ को हम milestone बोल सकते हैं। ये एक्चुअली बहुत ब्रॉड टर्म्स है, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। अभी बात करते हैं इवेंट्स के बारे में। यहाँ पे clinical trials में जितनी भी सारे अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती है उनको इन इवेंट्स में डाला जाता है। इवेंट्स का फॉर एग्जांपल अगर मैं देने का ही ट्राई करूँ तो उसको कंडक्ट फेज में भी बोलते हैं, यानी जब भी clinical trial शुरू होती है उसके अंदर जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो कंडक्ट फेज में डाले जाते हैं, इवेंट कंडक्ट में डाले, डाले जाते हैं। अगर कोई और फेज है, कोई और चीज़ है, जैसे कि स्टार्टअप हो गया, जब clinical trials, अ, क्या clinical trials की जब साइट स्टार्टअप होने लगेगी तो उसको स्टार्टअप में डालते हैं। ऐसे बहुत सारे इवेंट्स होती है जिसको हर एक प्री डिफाइंड फेज में डाला जाता है। उसके अंदर बहुत सारे एग्जांपल्स मैं दे सकता हूँ, स्टार्टअप हो गया, कंडक्ट हो गया, साइट क्लोज आउट हो गया, बहुत सारी चीज़ें। अभी बात करते हैं यहाँ पे इन इवेंट्स का यूज क्या होता है clinical trials के लिए। जब भी आप clinical trials चलाते हैं तो उसका डॉक्यूमेंटेशन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप उसका डॉक्यूमेंटेशन अच्छे तरीके से नहीं करोगे तो जितनी भी सारे आप चीज़ें कर रहे हो वो वेस्ट ही होगी, क्योंकि अगर प्रॉपर वे में एफडीए के सामने उस डॉक्यूमेंट को आप रख नहीं पाओगे तो अल्टीमेटली आपके काम का कुछ भी यूज़ नहीं होगा। इसलिए हमेशा ध्यान रखो, इवेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं एफडीए के सामने भी और कौन सी भी कंपनी के clinical trials में भी। अब यहाँ पे ये टॉपिक है, इसके बारे में मैं आपको आने वाले दिनों में milestone के बारे में बताने का ट्राई करूँगा, लेकिन मैं आपको आज के वीडियो में सिर्फ बताना चाहता था इवेंट्स, क्योंकि ये टॉपिक बहुत कम लोगों को पता है, बाहर भी इसके बारे में कोई नहीं जानता, लेकिन ये टॉपिक आपको clinical trials की एक ओवरऑल आइडिया दे जाएगा कि हर एक डॉक्यूमेंट को उसके milestone इवेंट्स के हिसाब से प्लेस किया जाता है लाइब्रेरीज में। हालांकि ये लाइब्रेरीज वर्चुअल हो सकती है, लेकिन अल्टीमेटली इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस clinical trials में होता है। ये था आज का वीडियो। वीडियो एंड करने से पहले, अ, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर कर सकते हैं तो आपके व्हाट्सएप ग्रुप में कहीं पे भी शेयर कर सकते हो, क्योंकि ये टॉपिक आपके एजुकेशन सिस्टम में कहीं पे भी नहीं मिलेगा आपको। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।